श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 10 सितंबर गणेश चतुर्थी महाशुभ योग। इस दिन भगवान गणेश जी की मूर्ति लाते समय साथ में आपको एक चीज भी लेकर के आनी है। घर में अगर यह चीज लाते हैं तो पुत्र, धन, सुख, समृद्धि आपके घर में निवास करेगी। आपको इन चीजों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके ऊपर भगवान गणेश जी की विशेष रूप से कृपा बनी रहेगी। माता लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा होगी, जिससे आपके घर में भरपूर धन आएगा। भगवान गणेश जी की स्थापना करने से हमारे सभी विघ्न दूर हो जाते हैं। यह उत्सव बहुत ही बड़ा उत्सव होता है। 10 तारीख से लेकर के 19 तारीख तक यह उत्सव चलेगा। भगवान गणेश जी के साथ जो चीज आप लेकर के आए उसकी भी आपको प्रतिदिन पूजा करनी है और वह घर में ही रहना है, उसे आपको घर में ही रखना है। गणेश विसर्जन के बाद में भी आपको वह चीज सदा ही घर में रखनी है। इतनी प्रभावशाली है कि आपके घर के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। जब आप भगवान गणेश जी की मूर्ति लेकर के आए तो आपको मूर्ति का भी विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। आप किस प्रकार की मूर्ति ला रहे हैं, आपके घर में क्या परेशानियां हैं। भगवान गणेश जी की सभी मूर्तियां मंगलमय होती हैं, लेकिन कुछ ऐसी मूर्तियां भी होती हैं जिनका विशेष महत्व होता है। आप अगर भगवान गणेश जी की यह मूर्तियां लाते हैं तो आपके जीवन में हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। जीवन की हर खुशियां आपको मिलेंगी, आपके सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो आपको विशेष रूप से मूर्ति लाते समय यह भी ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी मूर्ति आपको घर में लेके जानी है। एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि भगवान की मूर्ति लाते समय आप विशेष सावधानी बरतें। जब आप भगवान गणेश जी की मूर्ति ला रहे हों तो रास्ते में मूर्ति को कहीं भी टिकाना नहीं है। मूर्ति आप सीधे घर में लेकर के आएं और जब घर में मूर्ति का प्रवेश हो तो मुख घर की तरफ ही होना चाहिए। सबसे पहली होती है मूषक पर सवारी। कई मूर्ति आपने देखी होंगी कि भगवान गणेश जी के सामने मूषक होता है, लेकिन जो मूषक पर सवारी की मूर्ति होती है उसका विशेष लाभ माना जाता है। माना जाता है कि भगवान गणेश जी की जो मूषक की सवारी की मूर्ति अगर घर में लाते हैं तो भगवान गणेश जी हमारी सभी व्याधाओं को दूर करते हैं, हर प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। दूसरी होती है नृत्याकार मूर्ति, जिसमें भगवान गणेश जी नृत्य करते हुए होते हैं। अगर यह मूर्ति घर में होती है तो हमारे घर में खुशियां ही खुशियां आती हैं। प्रत्येक मंगल कार्य संपन्न होते हैं, घर के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। वही नृत्य करते हुए मूर्ति अगर सीधे हाथ को सूंड हो भगवान गणेश जी नृत्य कर रहे हैं और सूंड सीधे हाथ को हो तो ऐसी मूर्ति विशेष दुर्लभ होती है। अगर ऐसी मूर्ति मिल जाती है, अब आप देख रहे हैं पहली मूर्ति में सीधे हाथ को सूंड थी, इस मूर्ति में उल्टे हाथ को सूंड है। तो सीधे हाथ वाली अगर सूंड की मूर्ति मिल जाती है तो दोस्तों आपके जीवन की हर परेशानी दूर होगी। नीले रंग की मूर्ति, अगर आप श्याम रंग की मूर्ति भगवान गणेश जी की लाते हैं तो पुत्र प्राप्ति होती है, प्रत्येक मंगल कार्य संपन्न होते हैं, घर में खुशियां आती हैं और संतान सुख मिलता है। जिन दंपतियों को संतान सुख नहीं मिला है, अगर वह इस प्रकार की मूर्ति लाते हैं तो उनको अवश्य ही संतान सुख मिलेगा, सोनी गोद भरेगी। वैसे तो आप कोई भी मूर्ति ले आए सभी मनोकामना पूरी करती है, लेकिन मूर्तियों का विशेष महत्व होता है। वही आप भगवान गणेश जी की शांत स्वभाव की मूर्ति लाते हैं, बैठे हुए भगवान गणेश जी की शांत स्वभाव की मूर्ति लाते हैं तो यह भी मूर्ति मंगल में होती है। हमारे घर में सुख शांति बनी रहती है, हर प्रकार के मंगल कार्य संपन्न हो जाते हैं, बड़ी से बड़ी बाधाएं दूर हो जाती हैं और घर में लोगों को क्रोध आता है तो वह भी शांत रहता है। काफी लोगों के घरों में छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़े होते हैं, क्रोध आता रहता है, तो यह मूर्तियां भी विशेष ही लाभकारी हैं। भगवान श्री गणेश जी की प्रसन्न मुद्रा मूर्ति, यह भगवान गणेश जी की मूर्ति मंगलमय मूर्ति होती है। सिंदूरी कलर की यह मूर्ति घर में प्रत्येक मंगल कार्य संपन्न होते हैं, घर के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं और पुत्र प्राप्ति का सुख भी मिलता है। विशेष महत्व होता है, घर में धन्य धान्य बढ़ता है। तो भगवान गणेश जी की जो श्याम रंग की मूर्ति है और सिंदूरिया कलर की मूर्ति होती है, इससे मंगल कार्य संपन्न होते हैं और पुत्र धन की प्राप्ति होती है। विशेष महत्व होता है। प्रतिदिन भगवान गणेश जी की पूजा करें। अब मैं आपको बताऊंगा कि भगवान गणेश जी की मूर्ति के साथ में आपको क्या लेकर के आना है। भगवान गणेश जी की जब आप पूजा करें, मूर्ति लेने जाएं, तो आप एक थाल सजा करके रखें जिसमें पूजा का सभी सामान हो। रोली मोली, चावल, लौंग, इलायची, पान के पत्ते, सारी चीजें हो। वहीं एक नारियल भी आपको तैयार रखना है कलश के लिए। कलश बना करके आपको तैयार रखना है। उस कलश में एक सुपारी, एक सिक्का, चावल, रोली, ये सारी चीजें आपको डालनी है। और कलश का फोटो यह है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। इस प्रकार से आपको कलश तैयार करना है। यह कलश भगवान गणेश जी के पास रखना है और एक नारियल आप साइड में देख रहे हैं कलश के रखा हुआ है, तो यह नारियल अलग से रखना है भगवान गणेश जी के सामने प्रसाद के लिए।
विशेष महत्व होता है इसका। अब आपको क्या करना है कि ये सारी तैयारी करके आप रख लें और थोड़े से चावल लेकर के उस आसन पर रख डालें जिस आसन पर आपको भगवान गणेश जी को स्थापित करना है। वहां पर आप रोली से स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं और भगवान गणेश जी के साथ लाना है आपको श्री गणेश यंत्र। श्री गणेश यंत्र आपको भगवान गणेश जी के साथ लाना है। इसकी स्थापना भी भगवान गणेश जी के साथ ही आपको अपने घर में करनी है और इस पर रोली से स्वास्थ्य चिन्ह आपको बनाना है। जब आप प्रतिदिन भगवान गणेश जी की पूजा करेंगे, आराधना करेंगे, भगवान गणेश जी की भक्ति करेंगे तो इसकी भी पूजा करनी है। और इसके अंदर मंत्र लिखा होता है ओम गंग गणपते नमः। ओम गंग गणपते नमः, इस मंत्र का आपको प्रतिदिन जाप करना है। दोस्तों, जिस घर में यह मंगल यंत्र होता है, जिस घर में माता लक्ष्मी और गणेश जी का ये यंत्र होता है, उस घर की परेशानियां दूर हो जाती है। एक तो होता है श्री यंत्र, एक होता है श्री लक्ष्मी गणेश यंत्र। तो अगर आपको ये भी मिल जाता है श्री लक्ष्मी गणेश यंत्र, तो आप यह ला करके जरूर रखें। जिस घर में ये होगा उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। पुत्र, धन, सुख, समृद्धि सब कुछ प्राप्त होगा। तो आपको भगवान गणेश जी की मूर्ति जब लेकर के आनी है तो साथ में यह यंत्र भी आपको लेकर के आना है। अगर यह यंत्र आपके घर में रहा तो जीवन की हर परेशानी दूर होगी। प्रतिदिन इस यंत्र की आप पूजा करें, ओम गंगणपते नमः मंत्र का जाप करें, श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करें। आप देखेंगे कि आपके धीरे धीरे सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी, कष्ट दूर होना शुरू हो जाएंगे। आपको अनुभव होगा कि साक्षात भगवान गणेश जी का वास मेरे घर के अंदर है, विशेष महत्व है। तो आप यह यंत्र ला करके रखेंगे और इसको दूध से स्नान कराएंगे, उसके बाद गंगा जल से स्नान कराएंगे और स्वास्थ्य चिन्ह बना के थोड़े चावल छोड़ करके और घी का दीपक इनके सामने जला करके श्री गणेशाय नमः या ओम गंगणपति नमः मंत्र का जाप करेंगे। video शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।